नमस्कार, आज मैं आप लोगों के सामने सुजान भगत ये जो लेसन है उसका एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन को एक्सप्लेन करने जा रही हूँ, जो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। इसका जो एक क्वेश्चन है कि सुजान भगत को सबसे सुजान भगत अपना खोया हुआ अधिकार कैसे प्राप्त करता है, ठीक है, तो इसको ध्यान से समझना। सुजान भगत जब एक बार भिक्षुक को अनाज देने के लिए जाता है, ओके, तो उसका बेटा भोला जो है उसके हाथ से अनाज की टोकरी छीन लेता है और अपने पिताजी को बहुत बुरा भला कहता है। वो उससे ये कहता है कि आपको पता भी है क्या कि अनाज कितना मुश्किल से पैदा होता है, आप तो कितनी मेहनत करनी पड़ती है इसके लिए, आप तो ऐसे ही घर की घर की घर के अनाज को, घर की संपत्ति को घर लुटाने पर लगे हुए हैं, ठीक है। बहुत सारे इम्पॉर्टेंट डिसीजन में, महत्वपूर्ण निर्णय में, ओके, घरेलू काम में सुजान भगत का सुजान भगत से कुछ भी डिस्कस नहीं किया जाता था, कोई सलाह मशविरा उससे नहीं ली जाती थी, ओके। तो हर चीज़ से सुजान भगत जो था वो अपना अधिकार उसने खो दिया था। घर के इम्पॉर्टेंट मामलों में उससे परमिशन, उससे डिस्कशन नहीं किया जाता था, ओके। हद तो तब हो गई जब जब एक बार सुजान भगत एक भिखा एक भिक्षुक को अनाज देने के लिए जाता है तो उसका बड़ा बेटा भोला आ करके उसके हाथ से अनाज की टोकरी जो है वो छीन लेता है। उस दिन उस दिन सुजान भगत ये निर्णय लेता है कि वो अपना खोया हुआ अधिकार जो उसका राइट है, ओके, वो किसी भी कीमत पर वो प्राप्त करके रहेगा और उसको पाने के लिए उसने खेतों में दिन रात मेहनत करनी शुरू कर दी। उसने ये नहीं सोचा कि वो बूढ़ा हो चुका है, उसने अपने आप को बेचा, बेचा, बेचारा नहीं समझा। उसने ये नहीं, उसने मतलब वो ऐसा उसके दिमाग में एक क्षण के लिए भी नहीं आया कि वो बूढ़ा हो चुका है तो वो काम नहीं कर सकता है। उसने उसी दिन निर्णय लिया कि वो अपना खो वो दिन रात मेहनत करेगा, कड़ी मेहनत करेगा, नॉन स्टॉप मेहनत करेगा और उसने ऐसा ही किया। उसने दिन रात चौबीसों घंटे उसने खेतों में, अपने खेत में उसने मेहनत की, उसने खेती की, उसने परिश्रम किया और उसके खेत ने एक बार फिर से ओके सोना उगला, यानी उसके खेत में एक बार फिर से बहुत ज़्यादा अनाज पैदा हुआ। और वही भिखारी जो सुजान भगत के पास आया था कुछ दिन पहले, कुछ महीने पहले, और जब उस भिखारी को सुजान भगत अनाज देने के लिए जाता है तो उसका बेटा भोला उसे अनाज की टोकरी छीन लेता है। आज वही भिखारी सुजान भगत के पास आता है तो सुजान भगत उससे कहता है कि बाबा, आपको जितना अनाज चाहिए ना आप ले जाइए, आपको जितना अनाज मन करता है आप ले जाइए, एक के जी, दो के जी, तीन के जी नहीं, अनलिमिटेड क्वांटिटी बाबा, आपको जितना मन करता है आप उतना ले जाइए अनाज। ओके, तो वो भिक्षुक जो है वो शर्मा जाता है, हेजिटेट हो जाता है, उसको ये लगता है कि लोग उसके बारे में क्या सोचेंगे, कि वो कितना, मतलब क्या सोचेंगे। तो सुजान भगत उससे कहता है कि आप चिंता मत कीजिए बाबा, आप सिर्फ अनाज भरिए और आपका गांव कहाँ है, मैं वहाँ पे जाकर इस अनाज को पहुँचा दूंगा। उस समय उसका बड़ा बेटा भोला और उसका बड़ा बेटा भोला वहीं पर खड़ा था, ओके, लेकिन उसने एक शब्द भी दैट सुजान भगत से कुछ नहीं कहा, ओके, क्योंकि सुजान भगत, देखो वही बेटा भोला जो कुछ दिन कुछ महीने पहले उसे अनाज की टोकरी सुजान भगत के हाथों से छीन लेता है, आज उसी बेटे के सामने अपने कठिन परिश्रम की वजह से, ओके, आज वही बेटा सुजान भगत के सामने खड़ा है, ओके, और सुजान भगत उस भिक्षुक को अनाज दे रहा है और ये कह रहा है कि बाबा एक के जी दो के जी नहीं, आपको जितना मन करता है उतना अनाज ले जाइए। और सुजान भगत ने बिना किसी रोक टोक के उस भिखार उस भिक्षुक को अनाज दे दिया और भोला जो है वो खड़ा होकर देखता रहा, उसने कुछ नहीं किया, उसने अपने नज़रें झुका ली, वो स्पीचलेस हो गया, उसने कुछ नहीं कहा कि आप इतना अनाज उस भिखारी को कैसे दे सकते हैं, उस भिक्षुक को कैसे दे सकते हैं। ओके, इस तरह से भोला के सामने, भोला के सामने ही दैट सुजान भगत ने उस भिखारी को फिर से अनाज दिया और भोला कुछ नहीं बोल पाया। इस तरह से सुजान भगत अपना खोया हुआ अधिकार वापस प्राप्त कर लेता है। आशा करती हूँ कि मैंने जो ये थ्री मार्क्स का क्वेश्चन आपको एक्सप्लेन किया है आपको समझ में आ गया होगा। यदि ऐसा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, दोस्तों के साथ शेयर कर लेना, एक लाइक कमेंट्स जरूर दे देना। Okay, thank you.